नमस्कार, मैं रंजना शर्मा, कोलकाता, पश्चिम बंगाल से। मैं आज अपनी कविता रत्नावली तुलसी संवाद आप लोगों को सुनाना चाहूँगी। रत्नावली तुलसी संवाद कविता का शीर्षक है। किसी रोज रत्नावली चूल्हे में झोंकती हुई फाड़ी हुई लकड़ियाँ और एक हाथ से धुआंते आँखों को मलते उठी अचकचाकर और तुलसीदास से बोली, लो अब तुम ही संभालो सब घर गृहस्थी। मैंने संन्यास तो न लिया पर जा रही हूँ मैं। मैंने संन्यास तो न लिया पर जा रही हूँ मैं अपने मन के गह्वर में उतरने, आंकने उन अधूरे भित्ति चित्रों को जिनमें प्राण डालने हैं अब तलक बाकी। आंकने उन अधूरे भित्ति चित्रों को जिनमें प्राण डालने हैं अभी तक बाकी। कल्पना में विचरण करती तितलियों को पंख देने, कल्पना में विचरण करती तितलियों को पंख देने, सितार पर पड़े धूल को पोंछ कर कोई पुराना राग साधने। पैरों में जकड़ रखा है त्यागमयी ममतामयी अपरूप सुंदरी की छवि जो तुमने एक पतली सी महीन बर्फ की बारीक दीवार में बंद खुशबुओं की तरह उसे शोख रंगों में बदलकर आसमान पर आंकने जा रही हूँ कोई इंद्रधनुषी परी। हरदम उलझाए रखते हो मुझे तुम जिन टंटों में, हरदम उलझाए रखते हो मुझे तुम जिन टंटों में, मैं मुक्त मना होकर पी जाना चाहती हूँ कुहासे से झरती बूंदों की लड़ी। मैं मुक्त मना होकर पी जाना चाहती हूँ कुहासे से झरती बूंदों की लड़ी।
अपने अक्ष पर टिके रहकर, अपने अक्ष पर टिके रहकर नृत्यरत नटराज सी रत हो जाना चाहती हूँ। अपने लय ताल में, मुक्त छंदों में रचना चाहती हूँ। गार्गी, अपाला, लोपामुद्रा, चुगताई, लंकेश की अधूरी रचनाएँ। मुक्त छंदों में रचना चाहती हूँ। गार्गी, अपाला, लोपामुद्रा, चुगताई, लंकेश की अधूरी रचना। तुलसीदास, क्या तुम कर सकोगे मेरा पूर्ण दान इस यज्ञ समिधा में? कर पाओगे आहुति अपने समस्त सुखों का, जैसे मैंने अपने चिंतन की कोठरी में समा रखा है केवल वर्तमान को, भूल कर अपना सारा पिछला इतिहास, जैसे वह हो कोई पिछले या उससे भी पिछले जन्म की कोई बात। तुलसीदास, मुक्त करो मुझे मन से। तुलसीदास, मुक्त करो मुझे मन से। मेरे आकाश की रोशनी थम गई है। मेरे आकाश की रोशनी थम गई है आधे सूरज के डूबने से या आधे सूरज के न उगने से। बात तो बराबर है ना प्रिय, बात तो बराबर है ना प्रिय।